बंगलादेस को सिकस्त देकर टीम इंड़ा ने जीता वार्मा मुकाबला नमस्कार दोस्तु स्वागत आपका एक बार फिर हमारे चैनल में दोस्तों विल्ड कप दोजारच चौिस में टीम इंडिया ने अपने पहले वार्मा मुकाबले में संदार परपॉमेंस करते वे बंगलादेस की टीम को करारी सिकस्ते देकर इतिखास त्रच दिया है तो दोस्तों आपको इस मुकाबले में भारत और बंगलादेस के बीच वे इस मुकाबले का पूरा हाइलाइट बताएंगे लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी बंगलादेस के खिलाब टीम इंडिया की संदर जीत को देख कर खुसे तो इस वेड़ो को एक लाइक की जुरूर कर दें और साथी साथ अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाले तो चले दोस्तों जानते हैं इस बैद इस संदर मुकाबले का पूरा हाइलाइट सुरू आत से ही तो दोस्तों आज के इस मुकाबले में टोस चीता टीम इंडिया के कप्तान रोहित सर्मा ने और पहले बलेवाजी का फैसला किया टीम इंडिय की तरब से आज विराट कोली हिस्सा नहीं ले रहे थे तो टीम इंडिय की तरब से संजू सेमसन और रोहित सर्मा पारी की सुरूत करने उतरे लेकिन दोस्तों सुरात उतनी अच्छी नहीं हुई टीम इंडे की और दूसरे और की पाँचवी गेन पर ही सौरिफुल इसलाम ने संजू सेमसन को LBW आउट करके पैवलेन बेज दिया संजू सेमसन 6 गेनों का सामना करने के बाद सिर्फ एक रन बना कर पैवलेन लोटे तो वहीं पर इसके बाद उस्तों इस मुकाबले का पहला चोका तीसरे और की दूसरी गेन पर रोहित के बल्ले से देखने को मिला जब उन्होंने साकिप की गेन को बेकपूट से चोके के लिए मिडविकिट की दरब बॉंड लाइन के पार वेजा तो इसी और की तीसरी गेन पर एक स्वीप के जरे उन्होंने बेकट्स कर लेक की दरब एक और संदार चोका जड़ दिया इसके बाद उस्तु मुकाबले का पहला चका चोटे आवर की आखरी गेन पर देखने को मिला जब रोईत सिर्मा ने संदार तरीके से गेन को लॉंग लेक के उपर से मैक्समम के ले स्टेंड में बेच कर पहला चका जड़ दिया इस मुकाबले का तो वहीं पर इसके बाद उस्तु पाचवे आवर की तीसरी गेन पर मैंदी एसन की गेन को रिसब पंद ने भी संदार तरीके से मिड़ोन की तरब चोके के ले बॉंडी लाइन के पार भेजा तो वहीं पर इस सब पंत के बले से पहला चका चटे और की पहली गेन पर देखने को मिला जब उन्होंने साकीब की गेन को सांधर तरीके से स्क्वाड ले के उपर से चके के लिए बॉन्डी लाइन के पार भेज़ा तो वहीं पर इसी और की दूसरी गेन पर भी उनके बले से एक और संदर छका देखने को मिला और बेक टू बेक दो छके उन्होंने संदर तरीके से जड़े तो वहीं पर इसके बाद उस्तु साकिप के और की आखरी गेन पर भी एक और संदर सोड देखने को मिला और उन्होंने स्लोक स्विप के जिरे गेन को छक्के के लिए बॉंडी लाइन के पार फेज दिया दमदार पलेबाची यहाँ पर रिसा बंत की देखने को मिली और उनकी इस अदुबत बलेबाची के चलते टीम इंडिया का स्कोर एक समय पाउर पले तक कापी कम लग रहा था लेकिन इसके बाद उनके इस आखिरी और मिसांदर परफॉमेंस के चलते पाउर पले में 55 रनों तक पहुँच गया लेकिन इसके बाद उस्तु साथ वे और की चौती गेन पर मैं अब्दुला ने टीम इंडा के कप्तान रोईत सर्मा को रिसा दोसन के हाथू केच करा कर पैवलेन बेच दिया इस मुकाबले में 19 गेनों पर 30 रन बना कर पैवलेन लोटे रोईत सर्मा लेकिन इसी बीच सांदर परफॉमेंट जारी रहा दूसरी तरफ से रिसा पंद का उन्होंने आठवे और की पांच वी गेन पर एक सांदर तरीके से स्टेंडिंग स्विप सौट कहला और गेन को च जालने हैं मैं अबदूला की तिसरी गेन पर सपंद के बल्ले से एक और बड़ा सोट देखने को मिला और इस बार वन हेंडेट उन्होंने गेन को छक्के के लिए लोंगों उनके उपर से बौंडि लाइन के पार वेज़ दिया तो वहीं पर इसके बाद कापी देर से सुर् ये भी उन्होंने सांडर तरीके से सोट कहला चाहां पर फाएल की तरब उन्होंने चोका जड़ा उन्होंने चौदवे और की चौती गेन पर भी एक और संदार चोका बेकवर्ट स्कारले की तरब जड़ दिया स्विप के जरिये और गेन को बॉंडी लाइन के पार वेजा और पेवलेन बेस दिया सीवम दूबे को चिनोंने संदार परपॉमेंस करते वे 16 गेनों पर चावधरन बनाए रेकिन इसके बाद उस्तु क्रीज पर उतरे हार्दिक पंड़ा ने 16 और की तीसरी गेन पर एक संदार चोका एक्ष्टा कवर के उपर से जड़ दिया तो वहीं पर उसके बाद उस्तु इसी और की आखिरी गेन पर सुर्य कुमार यादव ने भी कट के जरिये गेन को बॉन्डिलाइन के पार फेज़ दिया इसके बाद उस्तु हार्दिक पंड़ा ने 17 और की पहली गेन पर एक बड़ा चखका जड़ा चांपर उन्होंने तन्वीर इसलाम की गेन को सीधे चखके के लिए बॉन्डिलाइन के पार फेज़ दिया मिड विकेट के उपर से तो वहीं पर और की दूसरी गेन पर भी एक पार फिर से गेन को लॉंग ओप के उपर से छके के लिए बॉन्री लाइन के पार बेजने में काम्याब हुए यहाँ पर हार्दिक पंड्या और बैक टू बैक दो छके जड़ दिये लेकिन इसी और की तीसरी गेन पर भी उन्होंने एक और बड़ा सोट केला और इस बार डेप मिडविकेट के उपर से छका जड़ कर छकों की हैट्रिक हार्दिक पंड्या ने पूरी का डाली और दमदार बलेबाजी का यहाँ पर फ्री जाई दिया लेकिन दोस्तु इसी और की पांचवी गेन पर सूरे कुमार यादव एक और बड़ा सोट केलना जाते थे लेकिन यहाँ पर वो गेन दिसी दे तोविड हिर्दाई को थमा बैटे और 18 गेनों पर 31 रनों की संदार पारी केल कर सूरे कुमार यादव भी पेवलेन लोटे उन होने एक और चोका जड़ा और टीम के स्कोर कॉर्णिदारित बीस और में 182 रनों तक पहुंचाया वह एक 183 रनों का लक्सिय बंगलादेश के सामने रखा वहीं पर दोस्तों इस लक्से का पिच्चा करने उतरी बंगलादेश की टीम को पहले आवर में ही करारा जटका लगा और यहाँ पर और सदीप सिंग ने सौमयों सरकार को रिसा पंत के हाथू केच करा कर पैवलेन भेज़ दिया वह दो गेनों का सामना करने के बाद सुन्य पर ही चलते बने और पहली सपलता टीम इंडिया को मिली इसके बाद दो यहाँ पर लिटेन दास भी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और तीसरे और की पहली गेन पर अर्स दिप सिंग ने उनको भी बॉल्ड करके पैवलेन भेज़ दिया उन्होंने आठ गेनों का सामना किया और वो भी छेरन बना कर पैवलेन लोटे और अर्स दिप सिंग ने दो आवर में दो सपलताएं टीम इंडिया को दिला दी इसके बाद दोस्तों नजमल हसन सांतो को मुहमद सिरास ने पैवलेन बेज़ा चोते और की पांचवी गेन पर वो बड़ा सोट केलना चाते थे लेकिन यहाँ पर गेन उनके बले पर सिधी तरह से आई नहीं चब उन्होंने पांचवे और की पांचवी गेन पर एक संदार चोका मिडविकिट की तरफ लगाया हार्दिक पंडिया की गेन पर तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर तंजीद हसन ने भी संदार तरीके से सातवा और डालने आए मौमद सिरास की पहली गेन पर कवर की तरफ एक संदार चोका जड़ा तो वहीं पर इसी ओवर की दूसरी गेन पर भी उनके बल्ले से कवर की तरफ भी एक और चोका देखने को मिला और बेक टू बेक उन्होंने दो चोके जड़े लेकिन इसके बाद उस्तु आटवा और डालने आए अकसर पटेल ने संदार गेन बासी करते हुए यहाँ पर तौविड हिर्दोई को पैवलेन बेजा हिर्दय बड़ा सोट खेलना चाते थे लेकिन यहाँ पर गेंद सीदे रविंदर जड़ेजा के हाथों में गई और अकसर पटेल को आज के मकाबले की पहली सपलता मिली हम बात करें यहाँ पर तौविड की तो वो 14 गेनों का सामना करने के बाद 13 रन बना कर पैवलेन लोटे तो वहीं पर इसके बाद दोस्तू तंजीत हैसन भी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और नौवा और डालने आये हार्दिक पंड़े की दूसरी गेन पर वो बड़ा सोट केलना चाहते थे लेकिन उनसे गलती हुई और गेन सिद्धे जाकर पहुँच गई आर्सदीप सिंग के हातों में और वो भी 18 गेनों पर 17 रन बना कर पैवलेन लोटे और 5 वा जटका बंगलादेस को लगा वहीं पर दोस्तू इसके बाद बंगलादेस की तरब से पंदरवे और में एक बार फिर संदर बलेबाजी देखने को मिली जब दूसरी गेन पर मेहबदुला ने सांदर तरीके से बिहाइंड देसक्वाइर गेन को छके के लिए बौंडी लाइन के पार बेजन तो वहीं पर दोस्तोई और की तीसरी गेन पर बैक वटो उपर से उन्होंने चोके केले गेन को बॉंडरी लान के पार वेज़ दिया जबकि दोस्तों ओवर की आखिरी गेन पर शाकिप के बले से निकले चोके के साथ ही इस ओवर में 20 रन बने तो वहें पर इसके बाद अर्ष दीप सिंग जब 17 वा आउट डालने आए तो उनके ओव में भी एक चोका जुरूर लगाया यहां पर महब्दूला ने संदर बलेबाजी करते वे इसके बाद महब्दूला रिटाइड होकर पैवलेन लोटे तो वहीं पर इसके बाद नए बलेबाज रिसाद हुसेन करीज परूतरे लेकिन इसी बीच उनिसवे और की चौती गेन पर बीच वे और की तीसरी गेन पर रिसाद हुसेन को पैवलेन बेजा अकसर पटेल के हातों केच करा कर वो इस मकाबले में पाँच केनों पर पाँच रन बना कर पैवलेन लोटे तो इसके बाद नए बलेबाज करीज पर उतरे जाकिर अली गेन पर बड़ा सोट खेलना चाहा लेकिन गेन सीदे संजू सेमसन के हातों में चली गई और यहाँ पर एक और बड़ी सपलता मिली सिवम दूबे को और यहाँ पर जाकिर अली सुन्य पर ही पैवलेन लोटे लेकिन इसके बाद यहाँ पर बंगलादेस की टीम ने दारित 20 और में 120 रनों तक ही पहुंच पारती टीम ने 65 रनों से इस मकाबले को जीत लिया तो दोस्तु टीम इड़े के जीत आपको कैसे लगी आप हमें अपने राइ कमेंट बॉक्स में जरूर दें धन्यवाद दोस्तु